दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को बताने वाला हूँ कि क्या अगर पिता चाहे तो एक ही बेटे के नाम सारा प्रॉपर्टी कर सकता है या फिर नहीं। दोस्तों, अगर यहाँ पर चार पुत्र हैं तो जो पिताजी हैं, क्या उनके पास यह अधिकार है, क्या कानून उन्हें यह राइट्स देता है कि अगर वह किसी बेटे से ज़्यादा खुश हैं और बाकी बेटे से नाराज़ हैं तो फिर क्या इस सूरत में वे सारी प्रॉपर्टी एक ही बेटा के नाम कर सकते हैं या फिर नहीं कर सकते हैं? दोस्तों, इसके लिए पहले आपको कुछ बातों को समझना होगा। यहाँ पर जो पिताजी की संपत्ति है, जिस पर वे अपना दावा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि मैं एक ही के नाम सारा कर दूंगा, तो यहाँ पर जो भी संपत्ति होगा वह दो तरीकों से अर्जित किया हुआ होगा। सबसे पहला कि पैतृक संपत्ति होगा, जो कि यहाँ पर पीढ़ी दर पीढ़ी चलती आ रही होगी, और फिर एक संपत्ति वह भी हो सकता है जो कि उन्होंने अपने जीवन काल में खुद से कमा कर अर्जित किया हो, उन्होंने अपने नौकरी से कमाया हो, उससे अर्जित किया हो, या फिर बिजनेस से अर्जित किया हो। यानी कहने का मतलब है कि वह संपत्ति उनकी पैतृक ना हो, बल्कि उन्होंने अपने जीवन काल में उसे कमा कर अर्जित किया हुआ हो। तो यहाँ पर दो तरह से संपत्ति अर्जित हो सकती है, पहला खुद से कमा कर अर्जित की हुई संपत्ति और दूसरा पैतृक संपत्ति। तो यहाँ पर जो पैतृक संपत्ति होता है उसमें सभी का अधिकार होता है। यहाँ पर पिताजी के पास यह राइट्स नहीं है कि वे खुश होकर या फिर नाखुश होकर किसी एक बेटों को सारा संपत्ति लिख दें और एक बेटों को कुछ नहीं दें। जो पैतृक संपत्ति होता है उसमें सभी को बराबर हक मिलता है। अगर पिताजी यहाँ पर एक बेटे के नाम सारा पैतृक संपत्ति लिख देते हैं तो जो भी यहाँ पर रिटर्न में डॉक्यूमेंट लिखते हैं उसका कोई भी वैल्यू नहीं है। पिताजी जो भी वसीयत भी अगर बनाते हैं तो अवैध घोषित हो जाएगा, क्योंकि पैतृक संपत्ति का वसीयत नहीं बनाया जा सकता है। जितने भी पुत्र हैं सभी का बराबर बराबर हिस्सा पैतृक संपत्ति में होता है। यहाँ पर किसी एक के नाम पैतृक संपत्ति नहीं किया जा सकता है। लेकिन हाँ, जो संपत्ति पिताजी ने अपने जीवन काल में कमाकर अर्जित की है वह चाहे तो वह किसी को दे सकते हैं, वह किसी एक ही पुत्र को दे सकते हैं या फिर किसी थर्ड पार्टी को, किसी भी दूसरे पर्सन को दे सकते हैं। यहाँ पर वे पूरी तरह से स्वतंत्र हैं। यहाँ पर आप इसके लिए कोर्ट नहीं जा सकते हैं। पैतृक संपत्ति के लिए आप कोर्ट में जा सकते हैं। अगर एक बेटे के नाम सारा पैतृक संपत्ति कर देते हैं तो आप सिविल कोर्ट में पार्टीशन का सूट फाइल कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर उन्होंने अपने जीवन काल में कमा कर संपत्ति अर्जित की है तो वे इसके लिए स्वतंत्र हैं, जिसे चाहे वे दे सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर मन में कोई भी सवाल है तो आप बेहिचक नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और अगर आप हमसे सीधे जुड़ना चाहते हैं, फ़ोन से बात करना चाहते हैं, तो फिर आप हमें इंस्टाग्राम पर फॉलो करें। मेरा इंस्टाग्राम पर वही आईडी है, Pritesh one five eight four. तो दोस्तों, आप इस वीडियो को अधिक से अधिक अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में भी ज़रूर शेयर करें। हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखें।